राम राम भाइयों, और सब क्या हाल है? बढ़िया है सबके। तो आज हम पढ़ेंगे हमारा चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है getting to know getting to know plants. ठीक है, Getting to know plants पढ़ेंगे। अब आप बोल रहे होगे कि सर चैप्टर नंबर सिक्स कहाँ गया? भाई चैप्टर नंबर सिक्स बड़ा अजीब सा ही चैप्टर था वो। उस चैप्टर में कुछ था तो है नहीं ऐसा कुछ पढ़ाने लायक। उस चैप्टर का नाम था changes around us, changes around us. तो इस चैप्टर में इतना कुछ खास है नहीं पढ़ाने के लिए। आप लोग कोई फ्रूट काट रहे हो तो पहले वो पूरा एक फ्रूट था, वो आपको आपने दो हिस्सों में, चार हिस्सों में, आठ हिस्सों में कितने भी उसको पीस कर दिए तो वो चेंज हो गया एक। आपने मम्मी ने रोटी बनाई तो वो रोटी बेली, फिर उस रोटी को सेका तो वो रोटी पहले पतली थी लेकिन जब सिकती है उस टाइम पे वो कितनी मोटी सी हो जाती है। तो यही था उस चैप्टर में, कुछ था नहीं। आप पेपर का प्लेन बना लेते हो पेपर काट के, और मोमबत्ती पिघल जाती है आप जब उसे जलाते हो तो। तो ये था उस चैप्टर में। तो ये तो बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं, आप अपने आप भी रीड करोगे तो आपको समझ में आ जाएंगी। ठीक है, मतलब बेसिकली यही था कि हमारे आसपास हमारे सराउंडिंग में क्या चेंजेस आ रहे हैं, वो था उस चैप्टर में। लेकिन जो ये चैप्टर नंबर सेवन है ना भाई, ये चैप्टर नंबर सेवन थोड़ा इंपॉर्टेंट है और हो सकता है इसकी वीडियो थोड़ी सी बड़ी भी हो जाए। तो जैसा आपका मन करे आधी आधी करके दो बार में देख लेना, एक ही बार में देख लेना, कैसे भी देख लेना, बट देखना ज़रूर, क्योंकि जितने भी मैंने चैप्टर्स अभी तक पढ़ाए हैं उसमें मेरे को ये इंपॉर्टेंट चैप्टर लगा बहुत। एक ये और एक पहले भी था वो वीविंग थ्रेशिंग वाला जो हमने कल पढ़ा था। ठीक है, तो ये चैप्टर मुझे थोड़ा इंपॉर्टेंट लग रहा है तो इसलिए मैं कह रहा हूँ। चाहे तो आप इसकी इसकी वीडियो अगर बड़ी भी हो जाए तो टेंशन नहीं लेनी है। अगर थोड़ा टाइम लग रहा है आपको, नहीं कर रहा मन, तो दो बार में देख लेना। ठीक है, लेकिन देख ज़रूर लेना इस, इस वीडियो को पूरी। ठीक है, और मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा आपको अच्छे से समझ में आए। ठीक है, तो शुरू करते हैं फिर। तो हमारे चैप्टर का नाम है getting to know plants. Getting to know plants मतलब हमारे आसपास जितने भी प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, घास है, कोई भी फ्लावर वाला प्लांट है, कुछ भी है, उसके उनके बारे में हमें पता करना है आज कि उनमें क्या होता है अंदर, वो क्या है, उनके अंदर उनके पार्ट्स क्या होते हैं। ठीक है, सॉरी, ये चीज़ें हमें पता करनी है। तो देखो, go outside and observe all the plants around you. Do you see that some plants are small, some are big, while some are just patches on green soil, है ना। आप अपने घर, घर के बाहर जाओगे, कुछ प्लांट्स आपको ऐसे छोटे-छोटे दिखेंगे, कुछ ऐसे थोड़े थोड़े से बड़े दिखेंगे, कुछ ऐसे फ्लावर के दिखेंगे, कुछ इतने बड़े ट्री दिखेंगे, है ना। तो डिफरेंट टाइप्स के प्लांट होंगे, डिफरेंट टाइप्स के ट्री होंगे। आप घर के बाहर जाओगे तो। हम आज पार्ट्स ऑफ प्लांट पढ़ेंगे, इसको क्या बोलते हैं, इसको, इसको leaf को क्या, leaf के अंदर वाले कुछ पार्ट्स होते हैं, प्लांट्स के अंदर क्या पार्ट्स होते हैं, प्लांट अपना खाना कैसे खाता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं प्लांट्स के टाइप्स। पहले प्लांट्स के टाइप्स होते हैं, एक herbs होते हैं, एक shrubs होते हैं और एक trees होते हैं, ठीक है। आ, तो देखो, अब मैं आपको पढ़ के बताऊंगा इतना, इससे अच्छा है सीधे सीधे समझ लो। ये जो फिगर ए है ना हमारी, ये हमारी फिगर ए किसकी है, herbs की। कभी भी आप ऐसा प्लांट देखना, समझ जाना वो एक हर्ब है, ठीक है। और ये जो बी फिगर है हमारी बी, ये कभी आप ऐसी फिगर देखना तो समझ जाना कि ये क्या है, एक श्रब है। और एक ये ट्री तो आप लोग जानते ही हो, ठीक है। एक हर्ब, एक श्रब एंड एक ट्री, ठीक है। Plant with green and tender stems are called herbs. Green plant, green मतलब ग्रीन तो है ही, चलो ये, ये एक प्लांट है, ठीक है। टेंडर स्टेम्स मतलब एक स्टेम ऐसे ऐसे थोड़ी दूर दूर भी है और अलग अलग स्टेम्स हैं थोड़ी, और उनके ऊपर फिर ये लीव्स लगे हुए हैं, तो इनको हम क्या कहते हैं, herbs. और एक, एक ही जगह पे, और जैसे ये, ये हमारी एक, आ, वो है प्लांट, प्लांट है हमारा, उसमें एक साथ यहीं पे सब कुछ एक साथ श्रब झाड़ी की तरह निकला है ना, झाड़ी, ये तो हमारा प्लांट हो गया, जिसको हम कहते हैं छोटा पेड़ कह लो। ये हमारी झाड़ी हो गई, shrubs को हम झाड़ी कहते हैं, झाड़ी कह सकते हो या कुछ भी, shrubs होती है मतलब वो। Some plants develop branches near the base of a stem, जहां से स्टेम शुरू हुई वहीं से उन्होंने डेवलप करना शुरू कर दिया, जगह नहीं है बिल्कुल भी, तो उनको क्या कहते हैं हम, श्रब, ठीक है। और ट्री तो आप लोग जानते ही हो, ये trees होते हैं हमारे। तो जहां कहीं भी आप ऐसी चीजें, ऐसा प्लांट देखना, ऐसा प्लांट देखोगे तो मतलब वो हर herbs हैं, ऐसा देखोगे वो shrubs हैं, और ट्री तो ट्री है ही, ठीक है। और हम कुछ एग्जाम्पल्स बोले herbs के। Herbs के एग्जाम्पल क्या है, जैसे आपके खेत में जो वीट होता है, आ, मक्का, बाजरा, गेहूं, चावल, राइस, इन सारी की जो खेती होती है वो सारी क्या होती है हमारी, हर्ब होती है, हर्ब, ठीक है। और अब और श्रब का एग्जाम्पल है, श्रब आपने रोज का, रोज का प्लांट तो देखा ही होगा, है ना, लेमन का प्लांट भी देखा ही होगा आपने, नहीं देखा तो देखना, घर पे पूछना कैसा होता है, ठीक है। तो आप अपने आप डिफरेंशिएट कर पाओगे कि कौन सा प्लांट क्या चीज़ है, ठीक है। उसके बाद पहेली हमारी, पहेली बहन जी क्या कह रही है, पहेली हमारी क्या कह रही है, पहेली wonders what kind of stem the money plant, bean stalk, ground sorry gourd plants and grape vines have. Gourd मतलब लौकी, तोरई, इन सब की, इन सब की क्या होती है, बेल होती है। मनी प्लांट की क्या होती है, बेल। तो वो पूछ रही है कि ये कैसे प्लांट्स होते हैं। Do observe some of these plants, आपने कभी देखे हैं? How are these different from herb, herb से कैसे डिफरेंट होते हैं, और श्रब और ट्री, इन तीनों से, इन तीनों से, ये इन तीनों से कैसे डिफरेंट होती हैं वो बेल जो होती है हमारी बेल।
ठीक है, why do you think of some of them need support to climb upwards. ठीक है, तो इसका आंसर यही दे रखा है भाई। Plants with weak stems that can not stand upright but spread on the ground are called creepers. ऐसी उनको हम क्या कहते हैं, देखो जैसे ये तरबूज की बेल देखिए, तरबूज की खेती देखिए कभी, तरबूज की, वो ऐसी होती है क्रीपर। मतलब आप ये कह लो सीधी सीधी सी बात कि किसी के आ, कोई कुर्सी है उसके चारों पैर तोड़ दो तो वो जमीन पे लेट जाएगी, नहीं लेट जाएगी। ऐसे ही हमारे पेड़ हैं, पेड़ के पैर क्या हैं, उनकी स्टेम। तो ये क्या कह रहा है, प्लांट विद वीक स्टेम। अब उनके स्टेम ही वीक है, मतलब उनके पैर ही वीक हैं, तो वो कैसे खड़ी होंगी, नहीं खड़ी हो सकती, इसीलिए वो ऐसे लेटी रहती हैं और फैल जाती हैं चारों तरफ। वो ऐसे धीरे धीरे नीचे नीचे ऐसे ऐसे बढ़ती हैं बस वो बेल की तरह। ठीक है, उनको हम कहते हैं क्रीपर्स। क्रीपर मतलब जो रेंगते हैं, रेंगती हैं ये नीचे जमीन पे। ठीक है, और आ, और क्या है फिर हमारा, while those that take support and climb up are called climbers. तोरई की, लौकी की ऐसी कभी बेल देखना, मनी प्लांट देखना, वो क्लाइंब करने उसको बस सपोर्ट चाहिए, वो ऊपर ऊपर चढ़ता जाएगा ऐसे, जितनी सपोर्ट मिलेगी उतना ऊपर ऊपर पहुँच जाएगा वो, तो उसको क्या कहते हैं, क्लाइंबर। ठीक है, तो हमने आ, हमारे कितने तरीके के हो गए, एक herbs हो गई, एक shrubs हो गई, एक ट्री हो गया, एक क्रीपर हो गया और एक क्लाइंबर हो गया हमारा। इतने तरीके के पढ़ लिए हमने। ठीक है, अब हम एक एक्टिविटी करते हैं। चलो, ये हमने ग्लास लिया, इस आ, इस ग्लास में हमने क्या किया, पानी डाला, पानी में डाल दिया थोड़ा सा लाल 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 इंक डाल दी, लाल डाल लो या ब्लू कलर की इंक डाल लो, कुछ भी कलर डाल लो। ठीक है, और उसमें एक पेड़ की टहनी को काट के काट के अलग करके ऐसे डाल दो उसमें। ठीक है, तो थोड़े दिन बाद आप ऑब्जर्व करना उसे, थोड़े दिन बाद जब आप ऑब्जर्व करोगे ना, तो ये जो स्टेम है ये रेड कलर की हो जाएगी इसकी, ये वाली जो स्टेम है ये रेड कलर की होने लगेगी, और जो लीव्स हैं इनमें भी हल्का हल्का रेडिश रेडिश कलर आने लगेगा। If this kept for a longer period the colour appears in the veins of leaves also. मतलब इनमें कलर आना आने लगेगा, रेड रेड या ब्लू जो भी आपने डाला। How do you think the colour reach there. अब देखो ये आपके मन में क्वेश्चन आना चाहिए कि ये हमने डाली तो भाई स्टेम है, लेकिन लीव्स तक और यहाँ ऊपर ऊपर वाली स्टेम्स तक कैसे कलर पहुँच रहा है भाई, कैसे पहुँच रहा है। From this activity we see that the stems help in upward movement of water. ये जो हमारी स्टेम्स होती हैं ना, ये हमारे पानी के मूवमेंट को हेल्प करती हैं, इनके थ्रू हमारा पानी ऊपर तक जाता है, पूरे प्लांट में इधर उधर पूरे में जाता है स्टेम्स की मदद से, है ना। तो इस एक्टिविटी से हमें क्या पता पता चला कि हमारी जो स्टेम्स होती हैं वो हमारे वाटर के ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करती हैं। The water and minerals go to the leaves and other other plants parts attach to the stem. ठीक है, ऐसी होती है हमारी स्टेम की फिगर, ये अंदर से ऐसी होती है हमारी स्टेम, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है क्या, leaf. Leaf के कुछ पार्ट होते हैं, पेटियोल, लेमिना, ठीक है। ये हमारी leaf है, जो ये पूरी पत्ती होती है, इस पूरी पत्ती को तो हम क्या कहते हैं, लेमिना, ठीक है। ये जो इसकी हल्की सी डंडी सी निकली हुई होती है, इसको हम क्या कहते हैं, पेटियोल। पत्ता तोड़ना, पेड़ के पास जाना और आराम से ऑब्जर्व करना, जब तक आप देखोगे नहीं जाके तब तक आपकी समझ में भी नहीं आएगा इतने अच्छे से। देखना आराम से और बुक के सामने बैठना और फिर देखना कि ये क्या चीज़ लिखी हुई है और ये है कि नहीं, ठीक है। जिस और ये जिस स्टेम से जुड़ी हुई होती है उसको तो हम स्टेम कहते ही हैं, जिससे अभी हमने बताया स्टेम किसमें काम आती है, एच टू ओ मतलब वाटर के ट्रांसपोर्टेशन में, वाटर और मिनरल्स के में, ठीक है। अब क्या करना है, अब अगली एक्टिविटी क्या है हमारी, ऐसे पेपर लेना, ट्रेस पेपर। आप, आप घर पे जैसे आप, आपको ड्राइंग बनानी नहीं आती तो आप, आप क्या करते हो, बुक में से छाप नहीं देते ड्राइंग्स, ऐसे ही ना नीचे पत्ते को रखना और ऊपर से ऐसे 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 जैसे ही दिखा रहा है ऐसे ऐसे पेंसिल चला देना, तो उसमें क्या निकल के आएंगी, आ, कुछ लाइंस निकल के आएंगी। These lines on the leaf are called veins. मैं बताता हूँ अभी क्या होती हैं। ये देखो, ये है हमारी वेन्स, ये, ये ऐसी ऐसी आ जाती हैं पत्तों पे, होती है ना ये ऐसी, इनको क्या कहते हैं हम, वेन कहते हैं, ठीक है। और इनके बीच में से जो ये, ये वाली जो लाइन जा रही है, जो मैं रेड कलर से बना रहा हूँ अब, ये वाली, इसको क्या कहते हैं वो, हम इसको क्या कहते हैं, मिडरिब, मिडरिब कहते हैं, है ना। और the design made by veins in a leaf is called the leaf venation. और जो ये पूरी डिजाइन बनी ना, आ, जैसे मान लो ये मिडरिब थी, ये आपका प्लांट था, मतलब ये पत्ती थी, ठीक है। और ये जो पूरी डिजाइन बनी, जो भी बना, ये मिडरिब थी, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा बहुत ये जो भी बना, इसको क्या कहेंगे हम, इसको क्या कहेंगे हम, leaf venation, ठीक है, leaf venation कहेंगे हम इसको। यह था हमारा leaf venation, ठीक है। और जो ये जो leaf venation हुआ, जो इस पूरे प्रोसेस को तो हम कहते हैं leaf venation, लेकिन जो ये वाला leaf venation है इस तरह का ऐसा, इसको क्या कहते हैं हम, रेटिकुलेट वेनेशन। ये वाली जो डिजाइन निकल के आएगी ना, ये वाली ग्रेटर देन स्मॉलर देन वाली डिजाइन, इसको क्या कहेंगे हम, रेटिकुलेट, रेटिकुलेट वेनेशन, ठीक है। और जो ऐसी डिजाइन निकल के आएगी जैसे घास में होती है, घास में कभी ध्यान से देखा है, ऐसी पतली पतली सी लाइन होगी, यहाँ से आप उसको चीर देते हो तो ये बिल्कुल सीधा फटता है एकदम, बिल्कुल सीधा उसका वो होगा ऐसा, पत्ती अलग, एक पतली सी पत्ती बिल्कुल सीधी निकल के आ जाएगी यहाँ से ऐसे करके, उसको हम कहते हैं पैरेलल वेनेशन, ठीक है। घास में होता है ये पैरेलल वेनेशन ज़्यादातर, ठीक है।
उसके बाद, उसके बाद हमें एक्टिविटी फोर में क्या करना है, एक्टिविटी फोर में एक ऐसे पत, एक लेना है ऐसे पूरी टहनी, उसमें पत्तियाँ हों और उसकी कुछ पत्तियों को ऐसे एक पन्नी में बाँध देना, यहाँ पे धागा बाँध देना और उसे छोड़, छोड़ देना दो तीन, दो दिन, एक दिन, दो दिन, जितने भी दिन के लिए। तो आप ना उसके बाद जब दो तीन दिन बाद देखोगे ना तो इस पन्नी पे आपको क्या मिलेगा, इस पन्नी पे आपको क्या मिलेगा सोच के बताओ। इस पन्नी पे आपको क्या मिलेगा, पानी के ड्रॉपलेट्स मिलेंगे भाई। पानी के ड्रॉपलेट्स कहाँ से आए इस पे? बांधी तो हमने पत्ती थी वो भी सूखी, पानी के ड्रॉपलेट्स कहाँ से आ गए इस पे? पानी के ड्रॉपलेट्स आए भाई ट्रांसपीरेशन से। Water comes out of plants in the form of vapour by a process called transpiration. <coughs> Sorry, transpiration हमारा एक प्रोसेस होता है जिससे, क्यों हमारे पत्ती, हमारी पत्ती ये क्या लिविंग बीइंग नहीं है, है ना, ये Plants भी तो हमारे लिविंग बीइंग्स हैं, तो क्या इनमें वाटर नहीं होता? इनमें वाटर होता है, लेकिन ट्रांसपीरेशन के प्रोसेस से, ट्रांसपीरेशन के प्रोसेस से वो वाटर जो होता है वो लीव्स में से बाहर आता रहता है, in the form of gas की फॉर्म में ही तो आएगा वो, वेपर्स की फॉर्म में, सॉरी वेपर्स की फॉर्म में आता है वो, और वो बाहर आके यहाँ पे आके इकट्ठा हो गया, ठीक है। इकट्ठा किससे हुआ, कल ही हमने पढ़ा था, वो कंडेंस हो गया, कंडेंसेशन हो गया उसका, इसीलिए वो यहाँ पे पानी के ड्रॉपलेट्स में बन गया, है ना। ठीक है भाई, ये हो गया। Evaporate if we had tied a polythene bag, ये सब ठीक है, ये हमने पढ़ ही लिया है। उसके बाद हमें एक्टिविटी फाइव में क्या करना है, हमें लेनी है ये ग्रीन लीफ, उसको हमें डालना है, चलो पढ़ ही लेते हैं इसे। We, we would require a leaf spirit a beaker. Spirit होती है एक एल-, अल्कोहलिक मिक्सचर होता है, ठीक है, उसी को कहते हैं हम स्पिरिट। अब बीकर, उसमें क्या करना है हमें, स्पिरिट एक बीकर में और एक test tube, burner, watch glass, ये सारी चीज़ें हमें लेनी है। Take a leaf in a test tube, test tube में डालनी है हमें पत्ती, एंड, अ, उसके बाद हमें स्पिरिट डालनी है उसमें, इतनी डालनी है स्पिरिट की पूरी पत्ती डूब जाए, ठीक है। और ये सारी चीज़ें ना टीचर के एक्सपे-, अ, टीचर के सुपरविजन में ही करना आप लोग, क्योंकि स्पिरिट वगैरह होती हैं और आयोडीन सोल्यूशन ये थोड़ा हार्मफुल हो सकता है, ठीक है। तो जब आपने ये कर लिया तो now place the test tube in a beaker half filled with water, heat the beaker till all the green colour of the leaf, ठीक है। इसको आप इसने, आपने इसमें डाल दिया और इस बीकर को नीचे से गर्म किया बर्नर के उससे, इतना गर्म करना है कि जो हा-, अ, ग-, अ, ग्रीन कलर है ना लीफ का ग्रीन कलर, ये बिल्कुल चला जाए, बिल्कुल कलर होना नहीं चाहिए उसमें, ग्रीन कलर बिल्कुल चला जाए, ठीक है। इतना कर लेना आप। ग्रीन कलर के जाने के बाद उसको ऐसे एक, अ, चाइना डिश में रखना, ऊपर से डालना आयोडीन सोल्यूशन, फिर देखना क्या ये पर्पल पर्पल सा हो गया भाई, हाँ भाई हो तो गया है पर्पल पर्पल सा, ऐसा दिखा रहा है हमें ये पर्पल सा हो गया है। अब यार हमें याद आ रहा है कि हमने एक आयोडीन सॉल्यूशन से हमने आयोडीन सोल्यूशन से एक पहले भी टेस्ट किया था पोटैटो के ऊपर आयोडीन सॉल्यूशन डाल के, उससे क्या पता चल, पता चला था हमें कि पोटैटो में स्टार्च होता है। स्टार्च का टेस्ट था भाई ये तो। तो भाई इसका मतलब क्या है कि हमारी पत्तियों में भी स्टार्च होता है, हैं? ठीक है, potato gets this starch from their leaves and store it, है ना। यही तो हमने पढ़ा था जब हमने टेस्ट किया था कि आयोडीन सॉल्यूशन हम पोटैटो के ऊपर डालेंगे तो पर्पल पर्पल सा हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि हाँ उसमें स्टार्च है। तो जब हमने आयोडीन सॉल्यूशन लीव पर डाला तो वो भी पर्पल हो गई। तो क्या है इसका मतलब कि उसमें भी स्टार्च है। लीव्स स्टार्च क्यों होता है लीव्स में, ये पढ़ते हैं भी देखो। Leaves prepare their food in the presence of sunlight, ठीक है, जब सनलाइट पड़ती है उन, उनके ऊपर तब वो अपना फूड बनाती हैं। And a green colour substance present in them, उस ग्रीन कलर के सब्सटेंस को क्या कहते हैं? क्लोरोफिल, है ना, उस ग्रीन कलर के सब्सटेंस हम क्लोरोफिल कहते हैं। For this they also use water and carbon dioxide. इस प्रोसेस में उन्हें पानी और कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत भी पड़ती है। This process is called photosynthesis, है ना, फोटोसिंथेसिस कहते हैं इस पूरे प्रोसेस को। और oxygen is given out in the process, और फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में ऑक्सीजन जो है हमारा प्लांट बाहर निकालता है, तभी तो हम कहते हैं कि हमें पेड़ों से ऑक्सीजन मिलती है। And the food prepared by leaves ultimately get store in the different parts of the plant, और स्टार्च के फॉर्म में वो अपना फूड बनाता है, ठीक है भाई। तो ये थी पूरी बात इस एक्सपेरिमेंट को समझने की कि हमारे प्लांट्स में भी स्टार्च होता है, वो अपना फूड बनाता है स्टार्च के फॉर्म में, ठीक है। बनाता किस प्रोसेस से? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस क्या होता है? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस एक प्लांट का फूड बनाने का प्रोसेस है। किसकी प्रेजेंस में? सनलाइट, सनलाइट होनी चाहिए, वाटर होना चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड होनी चाहिए, और एक ग्रीन कलर का पिगमेंट होना चाहिए। वो कौन, वो क्या है? क्लोरोफिल होना चाहिए। इतनी चीज होंगी तो प्लांट जो है अपना खाना बना लेगा अपने आप आराम से, ठीक है। अब हमारे दिमाग में एक सवाल आए, how do the stem and leaves get water? हमारी लीव्स को और हमारी स्टेम को पानी मिलता कहाँ से है? कहाँ से मिलता है? इन जड़ों से मिलता है भाई। ये हमारी रूट्स, ये रूट्स ही तो हैं जो सारा कमाल कर रही हैं, नीचे बैठी हुई हैं, किसी को दिखती नहीं है, लेकिन सारी चीजें पहुंचा रही हैं ऊपर तक। अब आप एक एक्सपेरिमेंट करके देखना, चलो अब आ, किसी ग्राउंड में से दो लेके आना पत्ते, वो दो पेड़ लेके आना जड़ सहित, उनकी जड़ होनी चाहिए उसमें, ये ध्यान रखना, जड़ मत काटना। फिर एक को गाड़ देना तुम, ठीक है, और एक को तो तुम जड़ सहित गाड़ देना गमले में, एक की जड़ काट के गाड़ना, और फिर इनमें डालना, चार पाँच दिन रोज पानी डालना इनमें। तो क्या होगा, जिसमें जिसकी जड़ है वो तो अच्छा ग्रो करेगा, जिसकी जड़ नहीं है वो ग्रो ही नहीं करेगा, क्योंकि आप पानी तो गमले में डालोगे लेकिन यहाँ से रूट ही नहीं है तो पानी ऊपर कैसे पहुंचेगा भाई, कैसे ग्रोथ करेगा प्लांट, नहीं कर सकता, तो वो अपना मुरझा जाएगा, ठीक है।
लेकिन जिसकी रूट होगी वो तो बढ़िया ग्रोथ करेगा एकदम, उसको कोई दिक्कत नहीं होगी, उसको तो बढ़िया खाना मिलेगा, आराम से बैठा रहेगा, आप खूब पा-, पानी देते रहना ना, खूब बढ़ता रहेगा आराम से, बढ़िया, ठीक है। और क्या होता है रूट्स में, हमने ये देखो, ये हमने किया था ना फर्स्ट चैप्टर में, कब किया था फर्स्ट चैप्टर में, जब हमने बोला था कि ये क्या होते हैं स्प्राउट्स, चनों को, चनों को, अ, कॉटन, अ, कॉटन के कपड़े में भिगोना, दो तीन दिन रखना, फिर उनके ऐसे स्प्राउट्स निकल आएँगे। तो रूट्स एक ये भी काम करती हैं, क्या काम करती हैं? This is because roots help in holding the plant firmly to the soil. Roots किस में काम करती हैं? अपनी, अपने आप, अ, रूट्स जकड़ लेती हैं मिट्टी को, तभी तो आप ताकत लगाते हो प्लांट, पेड़ उखाड़ते हो, आसानी से नहीं उखड़ता ना। तो रूट्स का काम क्या होता है कि वो जकड़ लेती हैं, अ, मिट्टी को, और the anchor of the plant of the, they anchor the plant of to the soil. Anchor मतलब जमा देना, एकदम जमा देती हैं जहाँ पे भी वो हो-, होती हैं रूट्स, यहाँ से उनको उखाड़ना आसान बात नहीं होती। तो ये काम होता है रूट्स का। और इसमें इस, इस एक्सपेरिमेंट का क्या मतलब था, जब आप इसको कॉटन के कपड़े में चने को इनको रखना, और जब स्प्राउट्स निकल आएँगे इन्हें खोलना मत, रखे रखना, स्प्राउट्स ना निकले तब तक, फिर, फिर खोलना इस रूमाल को और फिर निकाल के देखना, ये स्प्राउट्स भी तो इनकी रूट्स की तरह ही हैं, निकाल के देखना, ये निकलेंगे नहीं, बहुत टाइट हो जाएँगे। तो इसका मतलब यही तो है कि रूट्स में, रूट्स अपने आप को मजबूत कर लेती हैं, उसमें वो निकलने नहीं देती हैं अपने आप को मिट्टी में से या किसी में से भी, एंकर कर लेती हैं वो, ठीक है। इतनी सी बात थी रूट्स की, ठीक है। अब रूट्स के भी टाइप होते हैं। देखो एक तो ये, एक तो रूट्स ये है, एक तरह की रूट है ये, बस एक ही तो रूट है ये, एक ए वाली जो फिगर मैं बनाता हूँ यहाँ पे देखो एक रूट आ रही है, इसमें से छोटी छोटी रूट्स यहाँ पे निकल रही है, छोटी छोटी रूट्स निकल रही है। एक रूट है ये मेन रूट, इसमें से छोटी छोटी निकल रही है इधर उधर इधर उधर, ये निकल रही है। देखो इनको क्या कहते हैं, जब दो जो मेन रूट है हमारी, इसको तो हम कहेंगे टैप रूट। डिफरेंशिएट कर पा रहे हैं ना हम, अलग अलग बता पा रहे हैं कि हाँ भाई हमारी मेन रूट अलग है, उसमें से छोटी छोटी हमारी अलग निकल रही है। तो जो मेन रूट है उसको तो हम कहेंगे टेप, टैप रूट, और जो छोटी छोटी सी निकल रही हैं इनको क्या कहेंगे हम, लेटरल रूट्स, क्योंकि हम डिफरेंशिएट कर पा रहे हैं इसलिए हमने डिफरेंशिएट कर लिया, ठीक है। अब आ जाओ इस पे बी वाली फिगर पे। बी वाली फिगर क्या कह रही है, बी वाली फिगर क्या कह रही है, बी वाली फिगर में तो हमें पता ही नहीं चल रहा कि मेन रूट कौन सी है छोटी रूट कौन सी है। ये भी बड़ी है भाई, ये भी यहाँ तक जा रही है, ये वाली तो और नीचे तक जा रही है, ये वाली भी नीचे तक खूब जा रही है भाई इनके, और ये छोटी छोटी सी भी निकल रही है, हमें पता ही नहीं चल रहा कि छोटी कौन सी बड़ी कौन सी। तो इनको क्या कहेंगे हम, फाइब्रस रूट्स, ठीक है। All roots seem similar, similar मतलब एक जैसी, and these are called fibrous roots, ठीक है।
Boojho has a brilliant idea if he wants to know what kind of roots a plant has. Boojho भाई हमें, बूजो भाई साहब हमारे इतने बढ़िया दोस्त हैं, ये हमें देना चाह रही हैं एक आइडिया। क्या आइडिया दे रहे हैं? Boojho has a brilliant idea if he wants to know what kind of roots a plant has. Boojho भाई कह रहे हैं कि अगर आप जानना चाहते हो कि कौन से पेड़ में, कौन से प्लांट में कैसी रूट्स हैं, तो उनकी पत्तियाँ देख लो। हैं बूजो भाई, सही कह रहे हो तुम? बूजो भाई की बात देखते हैं। अरे हाँ यार, अगर ऐसा प्लांट है, अगर वो हर्ब, ये हर्ब जैसा ही तो है, अगर वो हर्ब जैसे प्लांट्स हैं तो उनकी रूट कैसी होंगी? लेटरल और टैप रूट। और अगर वो shrubs हैं, shrubs जैसा प्लांट दिख रहा है, घास जैसी दिख रही है, तो उनकी रूट कैसी होंगी? फाइबरस रूट होंगी भाई। देखो भाई बूजो भाई, हम तो सोच रहे थे कि बूजो भाई हमेशा हमसे सवाल ही पूछते हैं, लेकिन आज तो उन्होंने हमें ऐसी चीज़ बताई जो हमेशा काम आएगी। बूजो भाई बड़े सही निकले इस बार तो, अच्छा लगा बूजो भाई की बात सुन के। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या पढ़ लिया? We have learned that roots absorb water, हाँ भाई, and minerals from the soil, ठीक है, and the stem conducts these to leaves and other parts of the plant, ठीक है। रूट्स लेती है सॉइल में से, और सॉइल में से लेने के बाद रूट स्टेम को देती है, स्टेम देती है लीव्स को और बाकी प्लांट्स को, वो बाकी पार्ट्स को अपने प्लांट के। The leaf prepare food, leaf क्या करती है? फूड प्रिपेयर करती है फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से, ठीक है। This food travel through the stem and is stored in different parts of the plant. उसके बाद ये फूड लीव्स में, पत्तियों ने, लीव्स ने फूड बनाया, फिर वापस इस स्टेम के थ्रू आते हुए ये दू, दू, दूसरे पार्ट्स में चला जाता है। जैस, जैसे कि कौन से पार्ट्स में, जिनको हम खाते हैं, कैरेट हो गई, रेडिश हो गई, स्वीट पोटैटो, टर्निप, ये सारी चीज़ें जिनको हम खा लेते हैं, इन सारी चीज़ में ये we eat some of these as roots, है ना, हम इनको खाते हैं। रूट्स क्या, कैरेट ज़मीन के नीचे होती है इसलिए हम इसे रूट कहते हैं, ठीक है। तो अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी कि ये स्टेम जो है ये डबल रूट का काम कर रही है। Do you agree that stem is like a street with two way traffic? एक स्टेम एक ऐसी रोड है जिसपे से लोग जा भी रहे हैं, जिसपे से लोग आ भी रहे हैं। जा कौन रहा है? मिनरल्स और वाटर। आ कौन रहा है? फूड आ रहा है भाई, है ना। मिनरल वाटर कहाँ तक जा रहा है? लीव तक, ताकि वो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से फूड बना सके। जब फूड बन जाएगा तो वो वापस आएगा डिफरेंट पार्ट्स ऑफ Plants तक, ताकि वो ग्रो सकें, फिर हम उन्हें खा सकें, जैसे कि फ्रूट हो गया, कैरेट, वेजिटेबल्स, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो इतना सब कुछ था यहाँ तक, ठीक है, हमने इतनी पढ़ लिया यहाँ तक, आपको सब कुछ समझ में आ गया ना। प्लीज़ यार videos देख, देखा करो तो प्लीज़ कमेंट कर दिया करो कि हाँ आपको समझ में आ रही है चीज़ें कि नहीं, थोड़ी बहुत, ठीक है। मुझे भी थोड़ा वो रहेगा कि हाँ भाई लोगों को, बच्चों को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा सब, ठीक है। चलो अब हम पढ़ते हैं फ्लावर, ये हमारे इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है फ्लावर। अब हम पढ़ते हैं, अब आप लेना, अब आप लेना एक गुलाब का फूल, ठीक है। अब आप लेना एक गुलाब का फूल, ठीक है। उस गुलाब के फूल में आपने ये देखी है ना हरी हरी सी पत्ती, ये दिख रही है जो हरी हरी सी पत्ती दिख रही है, इसको क्या कहते हैं हम? Sepals. उसके अंदर जो ये होंगी Petals, मतलब फूल की पत्तियाँ, उनको क्या कहते हैं हम? Petals.
और ये जो बाहर जो हरा हरा सा होता है इसको क्या कहते हैं? Sepals कहते हैं भाई, ठीक है। इतनी सी बात है, इतना ज़्यादा कुछ वो है नहीं इसमें। Sepals petals are called sepals petals, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद, उसके बाद हमारी होती है स्टेमन और पिस्टल। ये एक, ये गुड़हल का फूल होता है, गुड़हल का ऐसा सेम ऐसे ही फूल होता है गुड़हल का, उसको लेके देखना। ये क्या थी, देखो अभी हमने ये पढ़ी थी, क्या थी हमारी ये, ये थी हमारी Petals, ये थी हमारी sepals, ठीक है। अब ये, ये निकली हुई है, ये Petals के अंदर एक ये, ये दिख रहा है, ये देखो ये हरा हरा सा, ये जो, ये जो जा रहा है, ये इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं पिस्टल, ठीक है। और ये जो ऊपर लगी हुई है, ये जो छोटे छोटे से ये दिख रहे हैं आपको मोती से, ये यहाँ पे ये, ये, ये वाले, इनको हम कहते हैं एंथर्स, इनको हम कहते हैं एंथर्स। और ये है हमारे स्टेमन्स। जो पत्तियों के अंदर जो स्टेमन्स, स्टेमन्स होती हैं, स्टेम मतलब पत्तियों के अंदर भी एक स्टेम ही तो है ये, एक वैसी तो ये टहनी टाइप स्टेम जैसी तो दिख रही है, लग रही है देखने में, तो इनको क्या कहते हैं हम, स्टेमन्स, स्टेम, स्टेमन्स। याद कर सकते हो आराम से, अच्छे से, रिलेटेड है ये। स्टेम मतलब वो तो पत्तियों के बाहर होती हैं और ये पत्तियों के अंदर हैं, तो इनको क्या कहेंगे हम, स्टेमन्स। खत्म बात। पिस्टल क्या है? The inner most part of the flower is called the pistil. ये हमारा पिस्टल है, ये हमारा क्या है, ये हमारा पिस्टल है। पिस्टल के भी तीन पार्ट होते हैं, ओवेरी, ये, ये जो आपको दिख रहा है इतना पार्ट, ये पूरा एक ओवेरी है, ये इसकी भी ये है, ये डंडी सी, इसको क्या कहते हैं हम, स्टाइल। और ये ऊपर जो एक मोती सा है इसको कहते हैं हम स्टिग्मा। ये हमारे पिस्टल के अंदर होती हैं चीजें। और जो हमने अभी स्टेमन पढ़ा था, स्टेमन के अंदर एक ये होता है फिलामेंट, और ये है एंथर जो हमने अभी नीचे पढ़ा था, ठीक है। इतना सही है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये, थोड़ी सी वो है, लेकिन जब आप अपने आप पढ़ोगे एक बार, अपने आप इन चीज़ों को अपने आप लिख के देखना अपने हाथ से और बना के देखना एक बार कॉपी में, ऐसी रफली बना लेना, तो आपको समझ में आ जाएगा आराम से। और अगर ये वाला, ये, ये गुड़हल का फूल तो आपको कहीं भी मिल जाएगा, इसको, इसको जब ले लोगे अपने सामने, आंखों के सामने रख के देखोगे कि ये चीज़ ये है, ये चीज़ ये है, तो आपको एक ही बार में समझ में आ जाएगा, दोबारा देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कभी, ठीक है। एक बार में देख लेना, मम्मी को पता है, आपको पहचानना हो तो आपको पहचान हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। कहीं भी मिल जाएगा गुड़हल का फूल, उसको ला के ज़रूर देखना एक बार घर पे कि भाई ये है क्या चीज़, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये देखो, let us now study the structure of ovary. Ovary के स्ट्रक्चर को पढ़ते हैं। ये हमने ली, ये हमने पूरा क्या लिया, हमारा पिस्टल है ना, ये पूरा, ये हमने लिया पूरा पिस्टल। पिस्टल को हमने काट दिया, पिस्टल को हमने काटा, एक तो ऐसे ही इस तरह से काटा, बस ऊपर से, मतलब जैसे ही ऊपर की खाल टाइप, ऊपर की उसकी स्किन छील दी, ऊपर की उसकी स्किन हटा दी बिल्कुल, तो ये अंदर वाली स्ट्रक्चर दिखने लगी हमें। और एक हमने बिल्कुल ऐसे काट दिया ऊपर से, हाफ हाफ कर दिया, तो उसका हमारा स्ट्रक्चर ऐसा आ गया। ये दो स्ट्रक्चर है हमारे। तो आपको ये अंदर दिख रहे हैं इसमें, ये, ये छोटे छोटे मोती से ये जो है इन, और इसमें ये है, ये, ये दोनों अलग अलग एंगल से देख रहे हैं, इनको क्या कहते हैं हम? ovules. ठीक है, इनको हम do you see some small bead like structure inside the ovary? हाँ हमने देखे, अभी देखे ना, उनको क्या कहते हैं हम? Ovules. Bead like structure in the ovary are called ovules, bead like structure. ठीक है, ये जो मैं बता रहा हूँ ना आपको, ये रोज वाला, एक तो ये रोज, रोज का फ्लावर लेके आना, उसको देखना ऐसे कि पेटल क्या है, sepals क्या है, और एक ये, ये वाला फ्लावर लेके आना गुड़हल का। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं ये मेरे को ध्यान नहीं है। इस प्लांट को इंग्लिश में बोलते हैं हिबिस्कस। ठीक है, हिबिस्कस या गुड़हल। तो ये ज़रूर लेके आना, और ये सारी पार्ट्स जब आप अपने आप देखोगे ना, अपने सामने देखोगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा, ऐसा हो नहीं सकता कि आपको समझ में ना आए। तो ज़रूर देखना इस चीज़ को अपने आप अपने सामने लाके। ठीक है, तो अब हमारा चैप्टर तो ख़त्म हो, हो गया, इतना ही था इस चैप्टर में जो भी था। तो अब हम do you now agree that the structure of the flower is not always the same? हाँ भाई ठीक है, हम मानते हैं कि ये सारा आ, मतलब आ, फ्लावर का स्ट्रक्चर सेम नहीं होता है। The number of sepals, petals, stamens and pistils may also be different in different flowers. ठीक है, हाँ, किसी में पेटल ज़्यादा हो सकती हैं, किसी में पेटल कम हो सकती हैं। ज़रूरी थोड़ी सारे फूल में एक जैसे सेम टू सेम नंबर की पत्ती हो, किसी में पाँच होंगी तो किसी में दस होंगी। और जो बाहर जो हरा हरा सा था जो उसका तो, और गुलाब के फूल के बाहर जो sepals थी हमारी, ज़रूरी थोड़ी है कि हमारी सेपल सारी सेम टू सेम हो, किसी में दो हो सकती हैं, किसी में चार हो सकती हैं, बड़ा फूल है तो उसमें आठ भी हो सकती हैं, है ना, डिफरेंट टाइप डिफरेंट डिफरेंट हो सकती हैं। We have studied some features and functions of leaves, stems and roots. ठीक है, we have studied some, uh, features and functions of leaves, stems and roots. We studied the structure of different flowers. हाँ, we will learn about the function of flowers in higher classes. We will also learn about fruits in higher classes. ठीक है, अभी जो भी आपको जितनी नॉलेज अभी आपकी बुक में दे रखी है ना, उतनी आपके लिए सफिशिएंट है। इससे ज़्यादा जानने की कोशिश करोगे तो अच्छी बात है, लेकिन नहीं भी करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। इतनी, इतनी नॉलेज आपके लिए ठीक है। अभी इतना ही जान, जान लो, यही बहुत है, यही सब चीज़ें याद रख लो। आगे बढ़ोगे जब, अभी तो सिक्स्थ में ही हो, आगे बढ़ोगे जब सेवेंथ एट्थ नाइन्थ टेंथ तक सब सीख जाओगे आराम से सब कुछ। और भी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें आगे भी पढ़ाई जाएंगी आपको दोबारा से अच्छी तरह से और। ठीक है, तो इतना ही था भाई इस चैप्टर में, ये सारे टर्म्स हमने पढ़ी ली हैं।
ठीक है, तो उसके बाद हम आपकी एक्सरसाइज कर लेते हैं। Correct the following statements and rewrite them in your notebook. Stems absorb water and minerals from soil. Soil से नहीं करते भाई हम, वो रूट से करती है, ठीक है। Leaves hold the plant up, plant upright, नहीं लीव्स नहीं स्टेम करते हैं। Roots conduct water to the leaves, नहीं ये काम भी स्टेम करती है। The number of petals and stamens in a flower is always equal, no हमेशा इक्वल नहीं होती वो कभी कभी इक्वल होती हैं। If the sepals of a flower are joint together its petal are also joint together, नहीं ये कोई ज़रूरी कंपलसरी नहीं है कि वो जॉइंट हो वो तो वो भी जॉइंट ही होंगे, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और if the petals of a flower are joint together then the pistil is joint to the petal, नहीं पिस्टल नहीं, यहाँ पिस्टल की जगह पे क्या आएगा stamen, then the stamen is joint to the petal, ठीक है। तो गाइज, अ, हमारा चैप्टर नंबर सेवन भी कंप्लीट हो गया है। आई होप कि आप लोगों को समझ में आया हो, क्योंकि मैंने कहा था देखो, मैंने कहा था देखो वीडियो थोड़ी बड़ी हो सकती है, और देखो थर्टी वन मिनट्स की वीडियो हो चुकी है। तो इस चीज़ से मत डरना कि भाई वीडियो तीस मिनट की हो गई कि पैंतीस मिनट की हो गई कि चालीस मिनट की हो गई। मैं इसको अलग-अलग दो पार्ट बना के डालूं या एक बार में डाल दूं, वो तो कोई दिक्कत है ही नहीं। आप लोग इसको दो पार्ट करके देख सकते हो ना, दो पार्ट करके देख लेना, और अगर, अगर आपको अच्छे से समझ में आ रहा है, चीज़ें बढ़िया लग रही हैं तो एक ही बार में देख लेना, वो और अच्छी बात है। बट बगैर देख ज़रूर लेना, क्योंकि ये Getting to Know Plants जो चैप्टर है ना, ये आपका ये समझ लो बेस है बिल्कुल। अगर आपने यही ख़राब कर लिया तो फिर आगे जब इससे रिलेटेड कुछ पढ़ोगे तो समझ में नहीं आएंगी चीज़ें। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अच्छे से इस चैप्टर को समझ लोगे ना तो कोई दिक्कत ही नहीं आने वाली फिर आगे। आगे जब इससे रिलेटेड आगे भी चैप्टर्स आएंगे जिसके बारे में पूरे फ्लावर के बारे में आप पढ़ोगे कि वो नया फ्लावर कैसे बनता है, क्या होता है क्या नहीं होता, तो जब यही चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, यही यहीं भूल जाओगे कि एंथर क्या चीज़ थी उसमें, तो आगे भी समझ में नहीं आएगा कि आगे क्या हुआ था। फिर फिर वापस से सिक्स क्लास पढ़ने तो आओगे नहीं कभी। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ इस चैप्टर को देख जरूर लेना, चाहे कैसे भी देखना, वीडियो की ड्यूरेशन देख के मत घबराना कि क्या हो गया क्या नहीं हो गया, ठीक है। ठीक है, फिर चलते हैं। Thank you so much, Ram Ram again.